ओम शांति। 10 अप्रैल 2023 की साकार मुरली से Homework. Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, श्रीमत पर चल जगत जीत बनने का पुरुषार्थ करना है। जगत जीत अर्थात लक्ष्मी नारायण समान श्रेष्ठ बनना है। इसके लिए दो बातों पर आज अटेंशन देंगे, पवित्रता का बल और सेवा का बल। पवित्रता का बल जमा करने के लिए आज बाबा ने अटेंशन दिलवाया, लक्ष्मी नारायण जैसा श्रेष्ठ बनना है तो पवित्र जरूर बनना है। पवित्र बने बिना पवित्र दुनिया का मालिक नहीं बन सकते। इसके लिए विधि बताई ईश्वरीय संघ। आज बाबा ने स्मृति दिलवाई, ये सारा दिन स्मृति में रहे, मेरा तो एक शिव बाबा दूसरा ना कोई। एक बाप के श्रेष्ठ संग में रहने से दूसरे संग के प्रभाव से आत्मा मुक्त होकर माया जीत जगत जीत बन जाएगी। दूसरे संग जैसे कि पुराने संस्कारों का संग, संकल्पों का संग, पुराने विकारी मनुष्यों का संग, विकारी वातावरण का संग, बहुत सारे संग हैं। अगर बाबा को अपना साथी बना लेंगे तो इन सभी प्रकार के संग से आत्मा मुक्त हो जाएगी। और इसके लिए दूसरी विधि बाबा ने बताई कि जो बाबा से होने वाली प्राप्तियों को सारा दिन याद रखना है, क्योंकि संगम पर बेहद का बाप बेहद का वर्षा देते हैं 21 जन्मों के लिए। इस वर्षे को सारा दिन स्मृति में रखना है, तब एक बाप से ही सर्व प्राप्तियों की अनुभूति करते रहना है। नेक्स्ट विधि बताई बाबा ने, पवित्रता का बल जमा करने के लिए माया जीत बनना है। बाबा ने कहा, एक बाप की याद से पांच विकारों पर विजय प्राप्त कर तुम्हें माया जीत बनना है। इसके लिए हम स्वमान लेंगे, मैं शिव शक्ति हूँ। जब शिव बाबा से आत्मा योग लगाएगी तो उसको शक्ति मिलेगी जिससे पांच विकारों पर विजय प्राप्त कर सकती है। दूसरा ये स्वमान लेना है, मैं आत्मा मर्यादा पुरुषोत्तम हूँ।
मर्यादा पुरुषोत्तम अर्थात इस संगम युग को स्मृति में रखना है। ये पुरुषोत्तम युग है और आत्मा को उत्तम बनाने के लिए बाबा की श्रीमत के ऊपर ही चलना है। मर्यादा ऊपर नीचे होने से ही आत्मा विकारों से हार खाती है। जब बाबा की श्रीमत पर चलेंगे तो आत्मा मर्यादा पुरुषोत्तम बन विकारों से मुक्त होती जाएगी, विकर्म नहीं होंगे। तो इस युग की स्मृति और समय की स्मृति रहेगी और बाबा की श्रीमत की स्मृति रहेगी तो आत्मा पवित्र बनती जाएगी। फिर बाबा ने पवित्रता का बल जमा करने के लिए चक्र का ज्ञान दिया। बाबा ने कहा, चक्र के ज्ञान को स्मृति में रखने से तुम चक्रवर्ती राजा बन जाएंगे, क्योंकि चक्र स्मृति में फिरता रहेगा तो माया के चक्र से आत्मा मुक्त रहेगी और बेहद की वृत्ति से सेवा कर पाएगी। क्योंकि हमें चक्र के ज्ञान में बाबा ने अटेंशन दिलवाया, ये हार और जीत का खेल है। ज्ञान से हमें समझ मिली कि विकारों के कारण ही आत्मा कंगाल बनी है, रोगी बनी है और दुखी बनी है, भ्रष्ट बनी है। अभी हमें बाबा ज्ञान की पढ़ाई पढ़ाकर मनुष्य से देवता बनाने आए हैं, तो ये चक्र बुद्धि में फिरता रहे। अभी हम ब्राह्मण हैं, फिर देवता, फिर क्षत्रिय, फिर वैश्य, फिर शूद्र। अब हम चौरासी जन्म लेकर फिर से बाबा से सतयुग की बादशाही ले रहे हैं। ये चक्र को बुद्धि में फिराते रहने से आत्मा माया के चक्र से मुक्त होती जाएगी। तो ये अंतिम समय है, ये भी स्मृति में रहेगा। ये पुरुषोत्तम युग है, ये भी स्मृति में रहेगा। सेवा का बल जमा करने के लिए बाबा ने अटेंशन दिलवाया, श्रीमत पर चल भारत को स्वर्ग बनाना है और ये सेवा करनी है। ऑर्डिनेंस सबको सुनाना है कि पवित्रता को धारण कर पवित्र दुनिया का मालिक बनो। और गुरु गुरु कौन से गुरु अंधकार को दूर करने के लिए गुरु ने क्या शिक्षा दी है। और इसके साथ बाबा ने ये भी बताया है कि पांच विकारों पर विजय कैसे प्राप्त करनी है, तो तीन बाप का परिचय भी देना है। तो इसी तरह ये सेवा करके आत्माओं को वर्षे का अधिकारी भी बनाना है। सेवा में बिजी रहने से भी आत्मा माया जीत जगत जीत बन जाती है। ओम शांति।